अगर आपने अमारा चानल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और रेसिपी पसंद आए तो लाइक कमेंट और शेयर जरूर करें आज हम आपके साथ अचारी आलू की रेसिपी लेकर के आए हैं इसमें जो मैंने अचार का मसाला डाला है उसकी रेसिपी आपको उपर आई बटन क्लिक करने पे मिल जाएगी आए हम देखते हैं हमने ये अचारी आलू कैसे बनाए हैं इसके लिए हमने एक कढाई ली है प्याज है और तीन से चार बड़े लेसुन की कलिया है इन सब चीजों को ले लिया है एक चौथाई कप गाढ़ा दही है डेर चमच अचार का मसाला है ये अचार के मसाले की रेसिपी आपको आई बटन में मिल जाएगी क्लिक करने पे एक बड़ा चमच कश्मीरी लाल मिर्श ली है एक चौथाई चमच हींग मेरे अचार के मसाले में नमक हल्दी सारी चीजे मिली रहती है इसलिए मुझे और कोई भी चीज डालने की जरूरत नहीं पड़ती है अगर आप मेरे मसाले की रेसिपी फॉलो कर रहे हैं तो आपको उसमें और कुछ भी एक्स्ट्रा डालन की जरूरत नहीं पड़ेगी तेल हमारा गरम हो चुका है गरम तेल में हमने एक चौथाई चमच हींग डाली है प्यास को और लैसुन को अच्छी तरीके से चौप करके इसमें डाल दिया है अब हम प्यास को बहुत हलका सा ही भुनेंगे बिलकुल ट्रांस्परेंट केवल लोका जाए एक गुलाबी सा रंगा जाए प्यास में केवल तब तक हमको उसमें बुलना है और आलू को हमने दो भाग में काट लिया है मीडियम साइस के आलू आप लीजेगा बहुत बढ़े आलू इसके लिए नहीं लीजेगा और अगर आपके आलू बहुत चोटे हैं त इसको डाल देंगे और अच्छा सुनेरा होने तक इसको भूल लेंगे ये सबजी फ्रेंस बहुत जल्दी बन जाती है बहुत जटपट तयार हो जाती है अगर आपका अचार का मसाला तयार है अचार का मसाले की रेसिपी आप उपर आई बटन को क्लिक करके देख सकते हैं और इसके साथ साथ मैंने अपने और भी वीडियो इसके साथ शेयर की हैं जैसे अचारी पनीर, अचारी बैगन उसकी भी रेसिपीज आप आई बटन क्लिक करके देख सकते हैं देखे अब हमारे प्याज हो बई थी इसमें हमने अलू डाल दिया है अब आलू डाल करके पकाना नहीं है ये सब्जी बहुत जटपट से तयार हो जाती है देखी हमारे अलू अच्छे से फ्राई हो गए है बस एक अच्छा कलर इसमें आने देना है तब तक हमको इसको फ्राई करना है हमारे प्याज और आलू देखी बहुत अच्छा कलर आ गया है अब हम इसमें और थोड़ा सा भूनेंगे दही जब अच्छी तरीके से आलू और प्यास सब में मिल जाएगी तब हम इसमें अचार का मसाला जो हमारा तयार है वो हम डाल देंगे फिर से प्रिंस बता दू मेरे अचार के मसाले में नमक, हल्दी, मिर्चा, सारी चीजें अच्छी तरीके से अनुपात में मिली हुई है इसलिए मुझे इसमें कुछ भी ऊक्स्ट्रा डाले की जरूरत नहीं है, कश्मीरी लाल मेर्च हमने इसलिए डालँ है जिससे कि हेमारे सबजी को एक अच्छा सा कलर आ ले जयाए इसलिए मै ने इसमें काश्मीरी लालमेुश डाली है यह optional है अगर आपके पास नहीं हो तो सबजी आपकी उससे भी अच्छी लगे कि बिना कश्मीरी लाल मिश डाले भी कश्मीरी लाल मिश डालने से बस एक अच्छा कलर आ जाता है अब यह सारी चीज़े अच्छी से कमबाइन हो जाए इसलिए हम इसको ढख करके दो से तीन मिनिट के लिए भुनेंगे और आच अपनी धीमी रखेंगे अब मैंने यह थोड़ा सा फ्रेश मिन्ट लिया है पुदीना लिया है इसको थोड़ा सा चॉप कर लिया है वो डाल दिया है कश्मीरी लाल मिश डाल दिये और फिर से एक बार हम इसको चला देंगे सारी चीज़ें अच्छी तरह से कमबाइन करने के लिए देखें कितना सुंदर कलर आक्या है और हमारी सबजी कितनी जटपट से जल्दी से तयार हो गई है यह सबड़ी आप प्राठा पूरी रोटी किसी के साथ भी सर्फ करें यह बहुत अच्छी लगती है और बहुत जटपट से तयार हो जाती है अगर आपके हाँ कोई महमान जाए जिसे आपको तुरंत लंच या डिनर कराना हो उसके लिए अगर आपका अचार का मसरा तयार है तो बहुत जल्दी से आप यह रेसिपी बना सकते हैं इसके साथ आप मेरी पनीरी अचारी पनीर की रेसिपी अचारी बैगन की रेसिपी भी फॉलो कर सकते हैं फिर से हम जिससे की सारी चीजें आप अपर इसमें कमबाइन हो जाए, मिंट का फ्लेवर, मसाले का फ्लेवर, सारा फ्लेवर एक दूसे के साथ अच्छी तरीके से मिल जाए, लीजे हमारी सबजी बन करके तयार हो गई है, और अब हम इसको एक सर्विंग बोल में निकालेंगे, और इस गरम गरम पराथे के साथ मैंने इसको लच्छे पराथे बनाए थे, लच्छे पराथे की भी रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएकी, या उपर आई बटन आप क्लिक करिएगा उसमें भी आपको मिल जाएकी, इसको मैंने लच्छे पराथे के साथ साथ इसको आप बडाठे पूरी किसी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं, लॉंच डिनर किसी में भी बना सकते हैं, और इसका मजा ले सकते हैं, फ्रेंज्स ये सबजी बहुत जल्दी बनती हैं, और बहुत स्वाधिश्ट लगती हैं, फ्रेंज्स, होप यू लाइक दिस रेसिपी, थैं